एक्चुअली मैं काफ़ी सारे क्रिएटर्स को देखता था और वो अपने खुद की सिटीज़ को एक्सप्लोर करते थे, दिखाते थे। तो मैंने देखा कि बहुत कम लोग थे जो वडोदरा को रिप्रेजेंट कर रहे थे, वडोदरा की चीज़ें, food vlog हो गया या फिर कुछ भी हिडन प्लेसेस हो गए, मंदिर हो गया, पुरानी चीज़ें हो गई। तो मुझे ऐसा हुआ कि लाइक हमारे वडोदरा के इनसाइड, मतलब कि अंदर, वडोदरा के अंदर बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो हमें एक्सप्लोर करके दिखानी चाहिए।
सुमित, एक छोटा सा रैपिड फायर करते हैं, थोड़ा इंटरेस्टिंग बनाते हैं।
ओके।
आपका फेवरेट influencer कौन सा है?
इरफान जुनेजो करके, जो कि पाकिस्तान के हैं।
Your favourite colour?
Red.
मैंने भी आज रेड पहना। <laughs> Hi, I am Suhali Jain और आप देख रहे हैं VNMTV का बिहाइंड द influencer.
<laughs>
मेहनत तो सब करते हैं लेकिन सफल कुछ लोग हो पाते हैं। उनकी मेहनत के पीछे बहुत सारे रीजंस होते हैं जो हमें नजर नहीं आते। तो अगर आप भी मेहनत कर रहे हैं और किसी ना किसी वजह से सफल नहीं हो पा रहे हैं तो कोई बात नहीं, आज मैं आपके साथ लेकर आई हूँ influencer, एक ऐसे influencer को जो आपको बहुत सारी टिप्स देंगे और आप जहाँ मेहनत कर रहे हैं वहाँ पे कहाँ पे चूक हो रही है वो बताएंगे और उनकी इन्फ्लुएंसिंग की कहानी क्या थी वो भी आपके साथ शेयर करेंगे। आपने इंस्टाग्राम पर स्क्रॉल करते करते कई बार इनका पेज देखा होगा, तो चलिए मिलते हैं सुमित देसाई से। और सुमित देसाई जी जो हैं वो वडोदरा इनसाइडर पेज चलाते हैं इंस्टाग्राम पर और कई सारे उनके वीडियोस ऐसे हैं जो वायरल हो चुके हैं, आप तक भी पहुंचे होंगे और आप ये भी सोच रहे होंगे भाई इस बंदे के सक्सेस की कहानी क्या है। अगर आप ऐसा सोच रहे हैं तो चलिए आज मैं आपको उनसे मिला ही देती हूँ। तो सुमित, हमारे स्टूडियो में आने का आपका शुक्रिया।
Thank you, thank you, thank you so much कि आपने मुझे इनवाइट किया वी एन एम। तो लाइक मुझे बहुत ही खुशी हो रही है। वी एन एम को मैं काफ़ी टाइम से देख देखते हुए आ रहा हूँ, तो ये अपने आप में ही काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस रहेगा मेरे लिए भी कि मैं वी एन एम के साथ ऐसा <laughs> talkshow कर रहा हूँ। तो थैंक यू सो मच उसके लिए।
सुमित जी जो हैं वो पॉडकास्ट भी चलाते हैं, लेकिन सबसे पहले हम उनका जो इंस्टाग्राम पेज है, वो इतने बड़े influencer हैं, उनके इंस्टाग्राम पर 27.5 के फॉलोवर्स हैं, तो उसके बारे में डिस्कस करेंगे। उनका पेज है वडोदरा इनसाइडर। तो सुमित, वडोदरा इनसाइडर आपका पेज है, लोग वर्ल्ड वाइड में फेमस होना चाहते हैं, लेकिन आपने शुरुआत वडोदरा से की, तो इसके पीछे का रीज़न क्या था?
जी। एक्चुअली मैं काफ़ी सारे क्रिएटर्स को देखता था और वो अपने खुद की सिटीज़ को एक्सप्लोर करते थे, दिखाते थे। तो मुझ मैंने लाइक ये जो पेज था वडोदरा इंसाइडर, वो जब क्रिएट किया, क्रिएट करने से पहले मैंने काफ़ी मेरे शहर को, वडोदरा को एक्सप्लोर किया, जैसे कि पावागढ़ में बहुत सारी चीज़ें हैं। तो मुझे लगा कि हमारे शहर में बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो लोगों तक जानी चाहिए।
तो मैंने देखा कि बहुत कम लोग थे जो वडोदरा को रिप्रेजेंट कर रहे थे, वडोदरा की चीज़ें, food vlog हो गया या फिर कुछ भी हिडन प्लेसेस हो गए, मंदिर हो गया, पुरानी चीज़ें हो गई, तो वो उसके वीडियोस बहुत कम लोग बनाते थे। तो मुझे ऐसा हुआ कि लाइक हमारे वडोदरा के इनसाइड मतलब कि अंदर, वडोदरा के अंदर बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो हमें एक्सप्लोर करके दिखानी चाहिए। तो वहाँ से मुझे आइडिया आया कि अ, मैं वडोदरा को रिप्रेजेंट करूँ, वडोदरा की चीज़ें लोगों तक पहुँचाऊँ। तो उसी से ये नाम रखा मैंने वडोदरा इंसाइडर।
काफ़ी अट्रैक्टिव नेम है। और ये पेज आपका कितना पुराना होगा? कब से आप इंस्टाग्राम पे एक्टिव हैं?
ये ज़्यादा ज़्यादा टाइम नहीं हुआ वडोदरा इंसाइडर को, आई थिंक डेढ़ साल हुआ होगा, वन एंड हाफ ईयर।
डेढ़ साल में ट्वेंटी सेवन पॉइंट के फॉलोअर्स, बहुत बढ़िया।
जी, thank you.
तो जो आपका क्या क्या आप अपने पेज पे रिप्रेजेंट करते हैं?
हाँ, एक्चुअली मैंने शुरू किया था पावागढ़ से। पावागढ़ के वीडियोस मैंने डाले थे शुरू में कि पावागढ़ में बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो मतलब लोगों को यही है कि पावागढ़ में सिर्फ जो महाकाली माता जी का मंदिर है वही है, लेकिन उसके अलावा भी काफ़ी सारी चीज़ें हैं जो हम एक्सप्लोर कर सकते हैं। तो मैंने वहाँ वहाँ से शुरुआत की, जो पुराने मंदिर थे वो दिखाए। फिर धीरे धीरे मुझे लोगों के सजेशन आने लगे कि food vlog भी तुम स्टार्ट करो, तो मैंने स्ट्रीट फूड कवर करना स्टार्ट किया। तो अभी उसमें लोगों को ज़्यादा पसंद आ रहा है, तो स्ट्रीट फूड में मेरा जो है ज़्यादा फोकस है और वो जो हिस्टोरिकल प्लेसेस है वो भी मैं बना रहा हूँ साथ में, दोनों चीज़ें।
सुमित, आपका फर्स्ट वीडियो आपने बताया पावागढ़ का था, तो आपको कैसा रिस्पॉन्स मिला पहला वीडियो डालने के बाद और आपको कितनी खुशी हुई जब वो वीडियो वायरल हुआ तो?
एक्चुअली पहले ऐसा नहीं था कि एक एक वीडियो डाला और पहले वीडियो से ही मुझे बहुत सारे व्यूज़ आ गए, ऐसा नहीं था। लाइक मुझे मैंने सोचा ही नहीं था कि मुझे व्यूज़ चाहिए, लाइक्स चाहिए। मुझे सिर्फ इतना था कि मैं अच्छा वीडियो बनाऊं जिसमें एडिटिंग सही हो, स्टोरी टेलिंग बढ़िया हो और जो भी शॉर्ट्स मैंने लिए हैं सिनेमैटिकली तो वो सही हो। तो वीडियो बहुत अच्छे बने थे शुरू में, तो मुझे सिर्फ इतना था कि हाँ वीडियो अच्छे बन रहे, फिर वो लाइक्स और व्यूज़ तो बात की बात है, वो तो आते रहेंगे। तो ऐसे मैंने फोकस पहले इस पे ही किया कि अच्छा काम दूँ मैं, तो धीरे धीरे फिर अच्छा अच्छा रिस्पॉन्स आने लगा।
तो आप फुल टाइम मतलब यही काम करते हो कि आप कुछ और भी करते हो इसके साथ साथ?
नहीं, फ़िलहाल तो यही कर रहा हूँ और अभी थोड़े टाइम पहले ही मैं जॉब कर रहा था और अभी मैंने ये फुल टाइम कर लिया है इस चीज़ को।
आप जॉब किस फील्ड में, मतलब आपकी स्टडीज़ वगैरह किस फील्ड में थी?
मैंने बीकॉम किया हुआ है एमएस से, एमएस यूनिवर्सिटी से। टू थाउजेंड ट्वेंटी वन में मेरा ग्रेजुएशन हुआ। देन मैंने कॉल सेंटर में जॉब की थी। <laughs> तो मतलब काफ़ी टाइम तक मैं कॉल सेंटर में ही जॉब की है। फिर मैंने कंटेंट क्रिएशन में भी 2-3 एजेंसी के साथ मैंने काम किया हुआ है। मेरी फ़िल्म में मतलब कि वीडियो बनाना हो गया वो सब।
हाँ,
और उसके बाद मुझे लगा कि अगर मुझे खुद को लाइक खुद का पेज अगर ग्रो करना है तो मुझे थोड़ा फोकस ज़्यादा इसमें देना पड़ेगा।
टाइम देना पड़ेगा।
एग्जैक्टली।
तो ऐसा डर नहीं लगा जॉब स्विच करने के बाद इस फील्ड में, क्योंकि वहाँ तो आपकी इनकम फिक्स होती है, लेकिन शायद इसमें इनकम फिक्स ना होती हो।
हम्म। एग्जैक्टली। नहीं मतलब डर तो लगा था थोड़ा, मतलब होता है कि क्योंकि मिडिल क्लास से अगर कोई आ रहा है तो उसको सबसे पहला यही चीज़ रहता है कि हम घर में हेल्प कैसे करेंगे अगर सब कुछ हमने छोड़ दिया तो। तो मतलब थोड़ा था, लेकिन थोड़ा खुद पे भी कॉन्फिडेंस था कि मैं कर लूँगा, क्योंकि मुझे पता था कि मेरे में स्किल है, कुछ है चीज़ें जो मैं मैनेज कर लूँगा, तो बस उसी तरह।
तो कितना मतलब इस पे हो आपके जॉब से आप सेटिस्फाई हो जॉब छोड़ने के बाद ये काम से?
एग्जैक्टली, मतलब खुश हूँ, भले मतलब अभी मतलब फिक्स नहीं रहता है यहाँ पे इनकम, कभी कभी ज़्यादा भी निकल जाता है, कभी कभी कम निकल जाता है, लेकिन मज़ा आता है। खुद का काम, जो पसंद का काम अगर हम करते हैं तो उस चीज़ में मन भी लगा रहता है और मज़ा आता है।
अगर नॉर्मली देखा जाए तो इनकम सोर्स क्या होगा इस चीज़ में, क्योंकि बहुत सारे लोगों को ये चीज़ रिस्क लगती है, तो कोई अपना फर्स्ट अगर काम जॉब कर रहा है तो उसके साथ साथ कोशिश करता है इन्फ्लुएंसिंग के लिए, क्योंकि उसमें इनकम फिक्स नहीं होती, तो आपके हिसाब से मिनिमम क्या होती होगी?
अ, मतलब कि अ, शुरू में तो मैं यही बोलूँगा कि लाइक जब हम ये चीज़ शुरू करते हैं तो ज़रूरी नहीं है कि आप सब कुछ छोड़ दो। मैंने भी जब शुरू किया था तो मैं जॉब भी करता था, इवन मैं कॉलेज में था तो स्टडी के साथ साथ ये चीज़ें करता था। जब मुझे लगा कि हाँ मैं कर सकता हूँ, जब मेरे पास थोड़ा बैकअप था, तब मैंने फुल टाइम इसमें दिया। लेकिन अगर इनकम की बात करूँ तो इनकम के सोर्स बहुत है। अभी आपने देखा होगा कि सोशल मीडिया का ही ज़माना है।
इसी का ज़माना है।
<laughs> एग्जैक्टली। तो बहुत सारे ऐसे सोर्स है जिस जिससे हम अर्न कर सकते हैं। अगर आपके पास स्किल है, एडिटिंग के रिलेटेड स्किल है, या फिर आपके पास वीडियो शूट करने की स्किल है, तो बहुत सारे ऐसे ब्रांड हैं जो आपको कांटेक्ट करते हैं कि सिर्फ एडिटिंग के लिए कांटेक्ट करते हैं, सिर्फ आपको वीडियो शूट करना है वहाँ पे जाके, तो उस तरीके से आप जो है इसमें इनकम जनरेट कर सकते हो।
मतलब केवल एक सोर्स नहीं है, अगर इस फील्ड में जाएं तो जितनी क्रिएटिविटी होगी उतने ज़्यादा आपको फायदा होगा।
बहुत सा हम्म। हाँ, आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप कितने क्रिएटिव हो, और अगर आपको कुछ चीज़ दी जा रही है, कुछ चैलेंज दिया जा रहा है, तो आपके ऊपर है कि वो आप किस क्रिएटिव वे में आप उसको क्रिएट कर सकते हो।
तो ये तो हो गई आपकी ये वाली बात, आपके जो कंटेंट है उसके बाद।
जी।
आ, आपको इस फील्ड में चैलेंजिंग क्या लगता है?
वैसे चैलेंजिंग तो देखने जाए तो अभी तक ऐसा कुछ फील नहीं हुआ, लेकिन मोस्ट ऑफली रिसर्च में थोड़ा टाइम जाता है। अगर किसी चीज़ के लिए अगर मैं वीडियो बना रहा हूँ, फॉर एग्जांपल अगर किसी मंदिर के रिलेटेड बना रहा हूँ मैं, तो उसमें सबसे ज़्यादा चैलेंजिंग यही रहता है कि रिसर्च, उसका जो रिसर्च होना चाहिए वो एकदम पावरफुल होना चाहिए। अ, क्योंकि कुछ भी चीज़ें होती है जो हिस्टोरिकल चीज़ें होती है उसमें हमें देखना पड़ता है कि एक वर्ड इधर से उधर ना हो, क्योंकि अगर कुछ भी प्रॉब्लम, कुछ भी इश्यू होता है तो लाइक बहुत बड़ा प्रॉब्लम होता है आगे जाके। तो मेन तो यही है कि रिसर्च की रिसर्च अच्छे से करनी होती है आपको।
आपको ये नहीं लगता कि जो इंस्टाग्राम पर जैसे हम रील्स वगैरह बना रहे हैं, बहुत मिनिमम टाइम होता है लेकिन उसमें मैक्सिमम इंफॉर्मेशन देनी पड़ती है, तो वो चैलेंज नहीं लगता आपको?
हाँ, वो तो चैलेंजिंग होता ही है। लाइक मतलब शुरू मैंने youtuube से ही किया था कि क्योंकि youtuube में क्या है कि आपके पास आज़ादी होती है कि आप कितना भी बड़ा वीडियो चाहे बना लो, आप कितने भी टाइम तक बोल सकते हो। लेकिन रील में क्या है कि लाइक अभी तो एक मिनट का ही टाइम होता है, एक मिनट के अंदर अंदर आपको सारी चीज़ें दिखानी होती है और उसमें भी आपको थोड़ी क्रिएटिविटी डालनी पड़ती है, तो ये थोड़ा सा चैलेंजिंग रहता है।
सुमित, सबका एक अपना अपना स्टाइल होता है, तो आपके फॉलोअर्स आपको किस स्टाइल के लिए पहचानते हैं?
आ, वैसे लाइक मुझे बहुत लोग डीएम करते हैं, बहुत लोग अप्रिशिएट करते हैं मेरी the way of story telling, like कि मैं जिस हिसाब से चीज़ों को रिप्रेजेंट करता हूँ। ऐसा नहीं कि लाइक डायरेक्ट ही मैंने बता दिया, थोड़ा सस्पेंस क्रिएट करता हूँ शुरू में, और थोड़ी बहुत एडिटिंग भी मेरी अच्छी होती है, जो कि मैंने अ, मेरे फॉलोअर्स मुझे बताते रहते हैं कि आपकी एडिटिंग वगैरह बहुत अच्छी है। तो ये दो चीज़ों की वजह से लोग ज़्यादा मेरा काम पसंद करते हैं।
सुमित, एक छोटा सा रैपिड फायर करते हैं, थोड़ा इंटरेस्टिंग बनाते हैं वीडियो को।
ओके। ओके।
तो कुछ छोटे छोटे क्वेश्चंस हैं जिनका आपको एक वर्ड में आंसर देना है। आपका फेवरेट influencer कौन सा है?
ये यहाँ के नहीं है वो, इरफान जुनेजो करके, जो कि पाकिस्तान के है। गुजरात में है एक डूड सीरियसली करके।
Your favourite colour?
Red.
अरे, मैंने भी आज रेड पहना है।
<laughs>
You have any pet?
या मेरे पास दो कैट है।
कैट का ज्यादा शौक है आपको?
हाँ, लाइक मतलब कि मेरे घर में ऐसे ही रैंडमली वो लोग आ गए थे, तो फिर हम मतलब खाना पीना डेली हम देते थे, तो फिर मेरे घर पे ही रहने लगे, तो फिर मैंने दोनों को एडॉप्ट कर
You are morning person और night?
Morning person.
Your nickname?
वैसे तो निकनेम नहीं है मेरा कुछ, लेकिन मेरे जो मामी थे वो मुझे सोनू करके बुलाते थे।
Your child memory?
जब मैं छोटा था तो मेरी मम्मी हर बर्थडे पे जो है सेलिब्रेट करती थी मेरा बर्थडे, तो वो मेमोरी काफ़ी अच्छी है। घर के एरिया में से मतलब मोहल्ले में से सारे लोगों को बुलाकर इकट्ठा होकर जो मम्मी केक काट कटिंग करती थी, तो वो मेमोरी अच्छी है मेरी।
Your singer?
या <laughs>
अभी कई सारे फैंस को इस क्वेश्चन का इंतजार होगा, <laughs> मैंने आज रिवील कर दिया।
<laughs>
का कोई मेंटर होगा, गुरु, आप किसको मानते हैं?
अगर मैं कहीं पे भी कुछ भी काम कर रहा हूँ और सामने वाला इंसान मेरे लेवल का है या मेरे फील्ड में छोटा है या बड़ा है, अगर मुझे सीखने को मिल रहा है तो मैं डेफिनेटली सीखूंगा।
सुमित, अ, बहुत सारे लोग, आपने भी अभी, अ, डेढ़ साल ही हुआ आपको पेज स्टार्ट किए।
हम्म, ये एक्चुअली ये वडोदरा इनसाइडर को डेढ़ साल हुआ, लेकिन मैं जो वीडियो क्रिएट क्रिएट कर रहा हूँ लाइक 2014 या 2015 से कर रहा हूँ।
सुमित, अ, बहुत सारे लोग हैं, आप, आप यंग हैं तो कई यंग पर्सन अभी इस ओर आ रहे हैं, जैसे आपने जॉब छोड़ी वैसे ही कई लोग हैं, लेकिन वो सक्सेस नहीं हो पा रहे हैं, तो आप उनको कौन से टिप्स देना चाहोगे?
हम्म। सक्सेस का मतलब मुझे लाइक मेरे लिए सक्सेस मतलब चीज़ है ही नहीं कि इस चीज़ को सक्सेस कहते हैं। आप कुछ चीज़ अगर किसी चीज़ को हासिल करने के लिए वो प्रोसेस कर रहे हो तो उस प्रोसेस के दौरान ही कुछ ऐसी चीज़ें होती है जो आपको एंजॉय करनी होती है। जैसे कि कुछ चीज़ें आपके साथ गलत हो रही है या नहीं हो रही है तो आप उसके लिए ज़्यादा से ज़्यादा मेहनत करो। ऐसा ज़रूरी नहीं कि सक्सेस मिले हर किसी को, सक्सेस के लिए लड़ना ज़रूरी होता है। अगर फिर आगे जाके ऐसा आ, खुद को लाइक मन में ऐसा हो होना नहीं चाहिए कि यार वो चीज़ मैंने ट्राई नहीं की, अगर वो चीज़ ट्राई कर ली होती तो शायद। तो हर चीज़ को अगर आपको लगता है कि इस चीज़ को आपको ट्राई करना चाहिए तो वो ट्राई करो, ताकि आगे जाके आपको रियलाइज़ हो चलो भले सक्सेस नहीं हुई लेकिन मैंने एटलीस्ट ट्राई किया।
तो एक लास्ट मैसेज दे दीजिए हमारे जो कई सारे फैंस हैं जो इन्फ्लुएंसिंग का कोर्स कर रहे होंगे, कई लोग ट्राई कर रहे होंगे, तो उनको आप क्या देना चाहते हैं मैसेज अपना?
बस मैं यही कहना चाहता हूँ कि आप जो भी चीज़ कर रहे हो अपने सच्चे मन से करें, लगाव से करें। और शुरू के टाइम में आपको हो सकता है कि थोड़ा फैमिली का सपोर्ट ना मिले, आपको अपने आपके फ्रेंड्स या फैमिली में से कोई आपको आ, बोले कि भाई ये सब चीज़ें सही नहीं है मत करो, लेकिन अगर आपको है कॉन्फिडेंस खुद खुद में कि आप कर सकते हो तो वो चीज़ डेफिनेटली आपको करनी चाहिए। और ज़रूरी नहीं है कि ये चीज़ करने के लिए आप सारी चीज़ें छोड़ दो, स्टडी छोड़ दो, जॉब छोड़ दो, दोनों को मैनेज कर करना आना चाहिए और तभी आप जो है इस अच्छा आपको एक सक्सेस मिलेगा।
तो ये थे हमारे साथ सुमित देसाई। और आप में से भी कई लोगों का ऐसा होगा कि आप एक फील्ड में जा रहे होगे, लेकिन कहीं ना कहीं आपका इस ओर भी इंटरेस्ट होगा इन्फ्लुएंसिंग के लिए। आप इंस्टाग्राम पर रील्स बनाते होंगे, बहुत सारे, अ, एक्टिंग वीडियोस बनाते होंगे, और आप ये सोच रहे होंगे कि आप जॉब छोड़ो या ना छोड़ो, आप अपना बिजनेस छोड़ो या ना छोड़ो। तो उसमें से, अ, इन्होंने जैसा बताया, इन्होंने अपनी, अ, प्रोफेशनल जॉब छोड़ के इस फील्ड को चुना, तो आप भी जिसमें आपको इंटरेस्ट हो आप वो काम करिए, क्योंकि इंटरेस्ट होना ज़रूरी होता है और जिस फील्ड में आप काम कर रहे हो उसमें दिल लगा के काम करना ज़रूरी होता है और सक्सेस आपको मिलती ही मिलती है।
और इसी प्रकार के और influencer से मिलने के लिए हमारे साथ जुड़े रहिए बिहाइंड द influencer में और देखते रहिए VNMTV.